कैसे हो आप सब? आप सब अच्छे होंगे, मैं विश्वास करती हूँ। आप सब कहानी सुनने के लिए तैयार है। तो चलिए आज हम एक मज़ेदार कहानी सुनेंगे। एक जस्टिन करके एक बड़ा ही एक धनवान बिजनेसमैन था। तो वो क्या करता था, वो काफ़ी सारे अलग अलग चीज़ों में अपना बिजनेस को वो बढ़ाना चाहता था। तो वो बहुत ही और भी ज़्यादा पैसे कमाना चाहता था और भी अपने बिजनेस को बढ़ाना चाहता था। और उसके लिए कहाँ से कैसे पैसे को कमाना है, उसके लिए वो कुछ भी करेगा, कितनी मेहनत उसके लिए उसे करनी होगी। जस्टिन उसको उतने पूरा अपना तन मन धन सब देकर वो उसके लिए पैसे कमाने के लिए वो मेहनत करेगा। वो काफ़ी धनवान था, लेकिन फिर भी उसको और भी पैसे कमाने थे। तो ये उसकी एक बड़ी बुरी आदत थी कि वो पूरा पूरा अपना फोकस पैसे और अपना बिजनेस को बढ़ाने में और पैसे को कमाने में ही वो लग, लगा रहता था। वो अपने दोस्तों के साथ भी समय नहीं बिताता था और अपने फैमिली के साथ भी, वो अपने परिवार के साथ भी वो समय नहीं बिता पाता था। वो हमेशा मुझे अपने बिजनेस को बढ़ाना है, मुझे यहाँ से प्रॉफिट आ सकता है, मुझे यहाँ पे वो करना है, मुझे यहाँ से पैसे कमाना है, मुझे ये करना है, मुझे वो करना है, ऐसे करके वो पूरा उस पैसे को कैसे कमाना है, बिजनेस को कैसे बढ़ाना है, उसी में वो डूबा रहता था। वो अपने परिवार के साथ, अपने दोस्त के साथ, किसी के साथ वो टाइम नहीं बिताता था। तब एक दिन क्या हुआ, जो इसके जस्टिन के कुछ बिजनेसमैन जो फ्रेंड्स थे वो भी काफ़ी धनवान थे, तो वो लोगों ने क्या किया, वो लोगों ने इकट्ठा होके एक प्लान बनाया इस जस्टिन को ऐसे धोखा देने के लिए। वो लोग ने क्या किया पता है, वो लोग ने ऐसे ही पूरा उन लोगों ने जस्टिन को आके बोला कि जस्टिन, हम ऐसे हम सब एक साथ मिलके पार्टनरशिप में एक बिजनेस करते हैं, उसमें आपका भी बढ़ोतरी होगा, तेरा भी बढ़ोतरी होगा और हम सबका भी बढ़ोतरी होगा, तो अच्छा एक हम एक साथ अपने बिजनेस को बढ़ाएंगे, ऐसा करके उसके दोस्त उसको मिलकर बोलते हैं। तब जस्टिन को भी ये प्लान पहले काफ़ी अच्छा लगता है कि हाँ हाँ हमें अपने बिजनेस को बढ़ाना है और प्रॉफिट बढ़ाना है और पैसे कमाना है, ऐसे करके जस्टिन बोलता है ठीक है मैं भी तैयार हूँ, हम सब हम सब मिलकर साथ में बिजनेस करते हैं, ऐसा करके वो पार्टनरशिप में वो भी चला गया। तो फिर क्या हुआ कि पहले तो सब सही जा रहा था। पहले जस्टिन ने क्या किया, अपना पूरा पैसा जस्टिन ने उसमें लगा दिया, क्योंकि स्टार्टअप में कुछ भी शुरुआत कर रहे तो उसमें हमें ज़्यादा पैसे डालने होते हैं। तो जस्टिन ने क्या किया, उसने अपने पास कुछ रहने नहीं दिया, उसने सब कुछ पूरा पूरा उसने वहाँ पे उस बिजनेस में डाल दिया। फिर थोड़े दिन जाते बीतते बीतते उसको क्या लगा, ये तो एक जाल है, मैं इसमें फंस चुका हूँ, मुझे यहाँ पे कोई मुझे, कोई मैं बच नहीं सकता हूँ, यहाँ पे मेरा पैसा सिर्फ जाते रहेगा, मुझे यहाँ पे कमाने को कुछ नहीं मिलेगा, मैं यहाँ पर फंस चुका हूँ इनके जाल में। ऐसा करके जस्टिन वहाँ पे उसको पता चल गया कि ये सब जाल है। तब क्या किया, उनके दोस्त भी उसके पैसे को लेकर वो उसके पूरे धन संपत्ति जो भी उसने था सब कुछ उसने उस बिजनेस में लगा दिया और उसके दोस्त भी उसके पैसे को लूट कर वो चले गए। और उनके जो परिवार वाले थे उन-, उनको भी क्या होने लगा, जस्टिन से नफरत होने लगा। ये तो अब क्या है, अब पैसे नहीं तो हमारे पास आ रहे, जब थे हम तब तो हमारे पास आए नहीं, ऐसा करके जस्टिन को उनके परिवार वाले भी नफरत करने लगे। फिर जस्टिन समझता है कि अरे मैंने गलती कर दिया, मैं हमेशा पैसा पैसा करके जाता था, लेकिन अभी मैंने सब कुछ खो दिया। ऐसा करके वो बहुत ही दुख होता है। फिर वो क्या करता है, वापस अपने नए बिजनेस को स्टार्ट करता है और उसमें वो क्या करता है, उसको जितना टाइम बिजनेस को देना होता है, जितना टाइम पैसे कमाने को देना होता है, वो उतना देता है। फिर वो अपने परिवार को आके वापस उनको मनाता है, उनके साथ भी वो समय बिताता है, क्योंकि उसको पता चल जाता है कि मैं गलत कर रहा था ऐसे करके। तो इस कहानी से हमें क्या सीखने मिलता है कि हमें भी क्या करना है, हमें जस्टिन जैसे नहीं करना है, हमें ऐसे लोभ नहीं करना है, क्योंकि परमेश्वर ने पैसे हमारे आशीष के लिए बनाया है ना। लेकिन हम क्या करने लगते हैं, जस्टिन जैसे मुझे और चाहिए और चाहिए और चाहिए, ऐसे करके हम उसके पीछे भागने लगते हैं ना। लेकिन लोभ क्या है, वो कभी भी बुराई ही को लाता है। जैसे जस्टिन ने क्या किया, वो लोभ, वो एक लालच रखता रहा पैसे के लिए, मुझे और चाहिए, मुझे वो चाहिए, मुझे और चाहिए करके। तो क्या हुआ, उसने अपने परिवार, उसने अपना पैसा सब कुछ आखिर में खो दिया था, है ना। तो किसी भी चीज़ का एक लोभ रखना अच्छा नहीं है। परमेश्वर ने हमारे लिए पैसे एक अच्छे आशीष के लिए दिया है, तो हमें और, और मुझे ऐसे और चाहिए और चाहिए ऐसे करके हमें लोभ नहीं रखना। उसको हम ऐसे भी तुरंत नहीं बोल देना है कि अरे मुझे पैसे नहीं चाहिए, क्योंकि पैसे परमेश्वर ने हमें अच्छे के लिए दिया है। लेकिन हमें उस पैसों को कैसे इस्तेमाल करना है करके हमें परमेश्वर से ज्ञान मांगना है। परमेश्वर यीशु मसीह आप मुझे सिखाइए, जैसा एक वचन कहता है पहला तीमुथियुस छठा अध्याय दसवां वचन, क्योंकि रुपये का लोभ सब प्रकार की बुराइयों की जड़ है, जिसे प्राप्त करने का प्रयत्न करते हुए बहुतों ने विश्वास से भटक कर अपने आप को नाना प्रकार के दुखों से छलनी बना लिया है। तो क्या लिखा है यहाँ पे, रुपये का लाभ सब प्रकार की बुराइयों की जड़ है। ये नहीं लिखा है कि रुपये सब प्रकार की बुराइयों की जड़ है, है ना। तो लोभ हमें नहीं रखना है। परमेश्वर ने हमें जो दिया है उसको हमें कैसे इस्तेमाल करना है, कैसे कर, करना है, ऐसे करके हमें परमेश्वर से हमें ज्ञान मांगना और हमें परमेश्वर ने हमें जो दिया है उसमें हमें संतुष्ट, एक खुशी के साथ उसमें रहना है, है ना। तो आज हम परमेश्वर से ज्ञान मांगेंगे। हमें जो परमेश्वर ने दिया है, पैसे, हमारे दोस्त, हमारे परिवार, तो हमें उनको अच्छे तरीके से संभालने के लिए हम परमेश्वर से ज्ञान मांगेंगे, है ना। मैं विश्वास करती हूँ कि आप सबको कहानी अच्छा लगा होगा। तो हम अगली बार मिलेंगे। बाय।